अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं बादशाह भाई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल BadshahEducators। आज का हमारा टॉपिक है कि ऑनलाइन एग्ज़ामिनेशन में हमने अपना पेपर अपने टीचर तक कैसे पहुंचाना है। तो email के थ्रू ही बेसिकली हमने पहुंचाना है। तो ये सारा प्रोसेस कैसे होता है इस पर हम बात करेंगे। पहले तो देखने में ये आया कि ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में पेपर लेने के दो तरीके हैं। पहला तरीके की अगर बात करें हम पहले मेथड की, तो वो ये है कि टीचर ने आपको एक दो से तीन टॉपिक्स बता देने हैं, आपने उन टॉपिक्स पर असाइनमेंट बनानी है। और फॉर एग्ज़ाम्पल आपका पेपर थर्टी फाइव मार्क्स का है तो बीस मार्क्स आपके उस असाइनमेंट के होंगे और उसी असाइनमेंट का फिर आपका टीचर जो है वो आपसे वाइवा लेगा, तो पंद्रह नंबर उसके वाइवे के हो जाएंगे, तो टोटल थर्टी फाइव मार्क्स पूरे। तो वो अपने असाइनमेंट अपने टीचर तक कैसे पहुँचानी है ये आपके टीचर पर डिपेंड करता है कि आपने टीचर को email करनी है या व्हाट्सअप करनी है या जिस तरीके से भी करनी है, वो एक अलग बात है। एक तो एक मेथड तो ये हो गया कि आपने असाइनमेंट बनानी है और उसका वाइवा दे देना है, तो आपके पेपर के मार्क्स लग जाएंगे। लेकिन जो दूसरा मेथड है वो हम डिस्कस करेंगे आज कि टीचर ने आपको पेपर email करना है, तो आपने पेपर लिखना है पेजेस पे, उसकी तस्वीरें बनानी है, उसको P D F P D F form में कन्वर्ट करना है, उस फाइल का नाम अपने रोल नंबर के मुताबिक रखना है, एडिट करना है और फिर वो अपने टीचर की email आईडी पर सेंड कर देना है। तो बेसिक ये हमारा काम है। तो लैपटॉप से आपको पता है कि पीडीएफ का नाम एडिट करना काफ़ी इजी है या email करना भी काफ़ी इजी है, तकरीबन हर बंदा इससे वाकिफ़ है। लेकिन मोबाइल के अंदर पीडीएफ बनाना, उसका नाम चेंज करना और उसको email करना, ये काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए बहुत मुश्किल काम है और वो चूँकि उनको इस चीज़ का पता नहीं है तो वो नहीं कर सकते। तो उनकी हेल्प करने के लिए बेसिकली मैंने आज की ये वीडियो बनाई बनाई है। ये सबसे पहले आइए स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। प्ले स्टोर को ओपन करें तो यहाँ पर एक एप्लीकेशन सर्च करें, डॉक्यूमेंट स्कैनर। तो ये देखें मैं लिखा हुआ है D O C document space और स्कैनर। ये सर्च करेंगे तो आपको सबसे ऊपर ये देखें ये ग्रे सी कलर की एप्लीकेशन का कलर है और ये सामने नज़र आ रहा है डॉक्यूमेंट स्कैनर। लेकिन ये मेरे मोबाइल में चूँकि ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं इसको दोबारा इंस्टॉल नहीं कर सकता। आपने इस एप्लीकेशन को, ये बिल्कुल छोटी सी एप्लीकेशन है, दस पंद्रह एम बी की होगी, अभी मुझे शो नहीं हो रहा यहाँ पर। तो इस एप्लीकेशन को आपने इंस्टॉल करना है, तो इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इंस्टॉल किया हुआ पहले, ये देखें आपको नज़र भी आ रही है मेरी स्क्रीन पर सबसे राइट साइड पर। इस एप्लीकेशन को कर लें ओपन। सबसे पहले आपने इस एप्लीकेशन को ओपन करने से पहले क्या करना है, जो आपने पेपर लिख लिया है तीन से चार पेजेस का, हर पेज के ऊपर अपना रोल नंबर लिखें, अपना नाम लिखें और पेज नंबर लिखें, ठीक है। ताकि फॉर एग्ज़ाम्पल बाज़ टीचर्स इस तरह के होते हैं, इस तरह होते हैं कि उन्होंने आपके पेपर को प्रिंट करना होता है और प्रिंटेड फॉर्म में चेक करना होता है, वो सॉफ्ट फॉर्म में चेक नहीं करते। मतलब हर टीचर की अपनी मेथडोलॉजी है ना, जिस मर्ज़ी मेथड से चेक करें। तो आपने पेपर को इस तरह करना है ताकि टीचर जिस मर्ज़ी मेथड से चेक करे, वो टीचर को आपका पेपर चेक करने में आसानी हो, दिक्कत पेश ना आए। तो आपने पेपर पर अपना नाम, हर पेपर पर अपना नाम, अपना रोल नंबर और पेज नंबर लिख लेना, ठीक है। तो अभी मैंने तीन तस्वीरें खींच ली हुई हैं पहले से ही, आपने तीन तस्वीरें खींच लेनी है या पेपर के जितने भी पेजेस होंगे। तो यहाँ से मैं तीन पेज सेलेक्ट करूँगा। अपनी ये मेरी गैलरी ओपन है, तो यहाँ पर देखें ये लेफ़्ट साइड पर ऑल मीडिया, स्क्रीन शूट्स, व्हाट्सएप। तो यहाँ पर मैं मैंने कैमरा ओपन किया हुआ है, ये देखें ये मेरी कैमरा की फ़ोटोज़ हैं। तो यहाँ से मैंने कैमरे से चूँकि खींची हैं, तो यहाँ से मैं तीन पिक्चर सेलेक्ट करता हूँ। देखें पहली जस्ट क्लिक करना तो सिलेक्ट हो जाएगी, दूसरी पर क्लिक करेंगे दूसरी सेलेक्ट हो जाएगी, तीसरी पर क्लिक करेंगे तीसरी सेलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप सबसे नीचे देखें राइट साइड पर, तो ये लिखा हुआ है डन थ्री। ये ऊपर जितने पेज मैंने सेलेक्ट किए हैं, थ्री पेज सेलेक्ट किए हैं तो थ्री लिखा हुआ है, नीचे डन। इस पर क्लिक करें, टच करें इसको, तो ये देखिए थोड़ी सी लोडिंग हो रही है। अभी ये आपके जितने भी पेजेस हैं उन तमाम को क्रॉप करने की ऑप्शन दे रहा है। यानी देखें मैंने जो पिक्चर ली थी वो टेबल के ऊपर रख के ली थी और नीचे कॉपी का पेज भी शो हो रहा है। तो ये देखें इसकी जो क्रॉपिंग फॉर्म है ये इसने ऑटोमेटिकली इसको क्रॉप के फॉर्म में कर दिया है। यहाँ से आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितना मर्ज़ी क्रॉप करना चाहें कर सकते हैं। तो मैंने अपने रजिस्टर का यूज़ किया हुआ है, ये ज़रा ब्यूटीफुल लग रहा था। तो आप ए फोर पेज का यूज़ करें पेपर में तो बेस्ट है, नहीं तो रजिस्टर भी कर सकते हैं। बहरहाल अपने टीचर से ये डिस्कस कर लें ये चीज़। तो यहाँ से देखें पेज वन है, ये यहाँ पर क्रॉप किया है। सबसे नीचे देखें एरो का निशान है राइट साइड पर, एरो पे क्लिक करता हूँ तो ये इस पेज की प्रोसेसिंग कर रहा है। तो ये देखें मुझे इस पेज का प्रीव्यू दिखा रहा है अभी। ये भी पेज वन का प्रीव्यू देखें, ये पर पेज वन नज़र आ रहा है आपको, पी वन लिखा हुआ मैंने नीचे अपना नाम, रोल नंबर और आगे असाइनमेंट फोर, ये चूँकि मेरी असाइनमेंट थी पेपर नहीं है, तो ये मेरे पेज का प्रीव्यू, ठीक है। नीचे फिर एरो पे क्लिक करें तो यहाँ से आपको अभी ये पेज नंबर टू इसने ओपन कर देना है। ये देखें पेज नंबर टू ओपन हो गया, इसको भी आप क्रॉप कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, जितना मर्ज़ी करें। फिर एरो पे क्लिक करें, ये भी पेज टू का प्रीव्यू दिखा रहा है आपको, ठीक है स्टूडेंट। फिर एरो पे क्लिक करें तो फिर एरो पे क्लिक किया, अभी पेज थ्री आपके सामने आ गया। इसको फिर आप क्रॉप कर लें। फॉर एग्जांपल मुझे ये हाफ पेज चाहिए, देखें तो ये मैंने हाफ पेज कर लिया, तो ये मुझे सिर्फ हाफ पेज आउटपुट में शो करेगा। देखें ये प्रीव्यू में मुझे सिर्फ हाफ पेज शो करे। देखें आपको क्लियर बिल्कुल नज़र आ रहा है, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो कि रीडेबल ना हो। तो ये ऊपर एक नोटिफिकेशन सा आ रहा है जी। अभी देखिए नीचे लिखा हुआ है थ्री बाई थ्री, यानी तीन पेजेस हैं, तीनों को मैंने क्रॉप कर लिया, तीनों की प्रोसेसिंग कर ली। अब यहाँ पर टिक का निशान है, इस पर क्लिक करेंगे तो जी ये भी टिक का निशान था। अभी देखिए नीचे कुछ ऑप्शंस दे रहा है, एडिट, ओपन पीडीएफ। यहाँ से हम ओपन पीडीएफ करके चेक कर लेते हैं कि हमारा पीडीएफ किस तरह के ओपन होगा। यहाँ पे अगर दो ऑप्शन है तो आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे, create PDF for entry document.
देखें यहाँ पर ये आपका पीडीएफ, फुल पीडीएफ जितने भी पेजों में दिखा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेज वन, ये नाम, रोल नंबर, ये क्वेश्चन है। नीचे है यहाँ पर देखें ये पेज टू लिखा हुआ है। यहाँ पर देखें मैंने फिर नाम, रोल नंबर लिखा हुआ है। देखें आपको बिल्कुल क्लियर है। इसी तरह ये पेज थ्री है, तो इस पर मैं नाम और रोल नंबर लिखना भूल गया था, आपने नहीं भूलना। तो इस ये आपको प्रीव्यू, ठीक है, ये आपके डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू है। तो अभी थोड़ा सा बैक जाएँ, तो यहाँ पर देखें बैक जाएंगे तो नीचे फिर ये ऑप्शन वही नज़र आ रहे हैं पुराने वाले। यहाँ पर आप इसका नाम चेंज करेंगे, देखें नेम लिखा हुआ है, नेम, नेम पे क्लिक करें तो यहाँ पर आप अपने इसका चेंज करें। फॉर एग्जांपल मैं इसका नाम रख लेता हूँ इंग्लिश पेपर, ठीक है, ये मैंने इसका नाम रख लिया, ओके कर लिया। अभी यहाँ पर मुझे कहीं पर भी इसका नाम शो नहीं हो रहा, बस मैंने नाम रख लिया, ठीक है स्टूडेंट। तो अभी नाम तो मैंने रख लिया है, अभी एक और काम करना है इसको यहाँ से जी। अभी हमने इसको यहाँ से डायरेक्ट अपने टीचर को email करना है, ठीक है। यहाँ पर देखें शेयर का ऑप्शन नज़र आ रहा है, शेयर पे क्लिक करेंगे, पूछ रहा है शेयर ओनली this file या शेयर एंट्री डॉक्यूमेंट। हमने एंट्री डॉक्यूमेंट को करना है जी। अभी कह रहा है कि पीडीएफ फॉर्मेट में शेयर करना है, पिक्चर शेयर करनी है या पीडीएफ विद पासवर्ड शेयर करना है। तो चूँकि हमने पेपर है टीचर को शेयर करना है तो पासवर्ड तो हम नहीं लगा सकते, बुरी बात होगी। हम सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं शेयर एज पीडीएफ। जी अभी यहाँ पर पूछ रहा है आपसे कि किस सोशल मीडिया के थ्रू आपने शेयर करना है। तो हमने जो कि email करना है, तो ये देखें मैं email पर क्लिक करूँगा तो ये पासवर्ड लगा हुआ है जी। तो यहाँ पर देखें ऊपर फ्राम में जिस email के थ्रू मैं सेंड कर रहा हूँ टीचर को, वहाँ पर देखें फ्राम के आगे सामने मेरा email ऑटोमेटिकली आ गया। मेरा जो Univresty का मैं चूँकि I am student, तो मैंने अपने टीचर को पेपर फॉरवर्ड करना है, तो यहाँ पर ऊपर देखें मेरा email ऑटोमेटिकली आ गया। फॉर एग्जांपल मेरे मोबाइल में दो से तीन ज़्यादा email लॉगिन है, यहाँ पर कोई और भी email आ सकता है। यहाँ पर आपने ये देखें नीचे email के सामने एरो डाउन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पर देखें email देखने को मिल जाएंगे। लेकिन चूँकि मेरा पहले ही ओरिजिनल email है तो मैं चेंज नहीं कर रहा। नीचे टू पर आपने अपने टीचर का email एड्रेस लिखना है। फॉर एग्जांपल मेरे टीचर का email एड्रेस है BadshahEducator at the rate Gmail dot com. नीचे स्पेस दें तो यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप एक से ज़्यादा email भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैंने चूँकि सिर्फ टीचर को सेंड करना है तो ये देखिए सिर्फ एक ही email. यहाँ पर सब्जेक्ट में आप अपना रोल नंबर भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अपना रोल नंबर लिख देता हूँ one two three four five six seven eight, ये मेरा रोल नंबर है। और नीचे कंपोज email में आप अपनी थोड़ी डिटेल लिख दें। इधर भी आप अपना रोल नंबर लिखें। रोल नंबर था मेरा one two three four five six seven eight और इसके बाद नीचे अपना इधर नाम लिख दें, मोहम्मद बिलाल, नीचे लिख दें इंग्लिश पेपर, इस तरह अपनी थोड़ी डिटेल लिख दें, ठीक है, ताकि टीचर को पढ़ने में आसानी हो। सबसे ऊपर फ्राम में आपका अपना email है, नीचे टू में आपके टीचर का email है, नीचे सब्जेक्ट है, नीचे आपकी थोड़ी सी डिटेल है, और सबसे नीचे आप देख रहे हैं कि इंग्लिश पेपर नाम की फ़ाइल जो हमने बनाई है पीडीएफ में, ये है 1.8 एमबी की, ये आपके टीचर को सेंड हो जाएगी। अभी यहाँ पर ऊपर देखें तीन डॉट आपको नज़र आ रहे हैं, साथ में एरो का निशान है, इस पर क्लिक करें तो आपके टीचर को आपका email फॉरवर्ड हो जाएगा। तो ये अभी फॉरवर्ड email यहाँ से जा रहा है, अभी पहुँचा नहीं है, एक मिनट के अंदर पहुँच जाएगा। अभी हम इसको थोड़ा सा करते हैं, ये जो हमारा डॉक्यूमेंट ओपन हुआ है इसको यहाँ पर देखें, सामने एक सेव का बटन भी नज़र आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर आप इसको सेव भी कर सकते हैं। अच्छा, इसको यहाँ से सेव कर दें तो save save as PDF, तो यहाँ पर देखें सेव पे क्लिक किया, यहाँ पर पूछ रहा है किस नाम से सेव करना है, तो जो हमने अपना नाम पहले एडिट किया था उसी नाम से हम इसको सेव कर रहे हैं, ओके किया तो ये देखें सेव सक्सेसफुली। अब ये मेरे मोबाइल की जो स्टोरेज है उसमें भी सेव हो चुका है, पहले सेव नहीं था हुआ, पहले सिर्फ हमारे टीचर को पहुंचा था, हमें हमारे मोबाइल में सेव नहीं था हुआ, लेकिन अभी ये हमारे मोबाइल की जो फाइल्स है ना इसमें भी स्टोर हो चुका है। फॉर एग्जांपल अभी यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ अपने स्टोरेज, तो इसमें देखें ये मेरे मेमोरी कार्ड है, डिफ़ॉल्ट लोकेशन, मेमोरी कार्ड के अंदर जाकर ये डाउनलोड्स में चेक करें, डाउनलोड्स में यहाँ पर इंग्लिश पेपर के नाम की फ़ाइल आपको नज़र आ जाएगी, ए बी सी डी। ये देखें ये आपको इंग्लिश पेपर के नाम की file English paper dot P D F one point ninety three M B, तो ये गैलरी में भी स्टोर हो चुका है। अभी ये टीचर को पहुँच चुका है या नहीं, अभी जिस email पर मैंने सेंड किया था वो भी मेरी अपनी email है, तो वो मैं यहाँ से ओपन करता हूँ, तो ये वही email है। अभी इंटरनेट डिसकनेक्ट हो गया था जिसकी वजह से ये अभी तक पहुँचा नहीं है। जी स्टूडेंट्स, तो ये देखें मैं अंदर सिग्नल नहीं थे आ रहे इंटरनेट के, मैं अभी बाहर आया हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने अपने फॉर एग्जांपल जो टीचर वाली आईडी थी वो मैंने ओपन की हुई है। आईडी तो मेरी अपनी है लेकिन मैंने एग्जांपल दे रहा हूँ टीचर की। यहाँ पर देखें email नज़र आ रहा है मोहम्मद बिलाल, यानी मेरा नाम मैंने email किया है। नीचे सब्जेक्ट देख लें, इसको ओपन करता हूँ मैं। तो ये देखें अभी वही सब्जेक्ट, नीचे मोहम्मद बिलाल इंग्लिश पेपर, और ये देखें सामने पेपर भी ओपन हो गया। तो यहाँ से आपका टीचर पेपर डाउनलोड कर लेगा। तो ये आपके टीचर तक पेपर आपका पहुँच चुका है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये स्टेप थे कि आपने अपने टीचर को पेपर कैसे सेंड करना है। अच्छा, अभी आपने ये तो टीचर की आईडी है, ये आपके पास तो नहीं होगी। अभी फॉर एग्जांपल मैं सॉरी आपकी जो पर्सनल आईडी है ना आपकी, वो ओपन करता हूँ, जो मेरी मतलब मेरी आईडी है, तो वहाँ से मुझे कैसे पता चलेगा कि टीचर तक पेपर पहुँचा है कि नहीं। तो यहाँ से इधर क्लिक करें सेंड पर, तो यहाँ से देखें सबसे ऊपर टू BadshahEducators, यहाँ पर थोड़ी डिटेल में आएँ, ये नीचे डिटेल चेक करें तो लिखा हुआ है फ्राम, यानी मेरी आईडी से जो BadshahEducators वाली email आईडी पर उस पर पेपर ट्रांसफ़र हो गया है जुलाई दो और ट्वेंटी ट्वेंटी दस बारह ए एम, ये सारी डेट सब कुछ लिखा हुआ है। तो यहाँ से ये इस चीज़ का प्रूफ है कि आपके पेपर टीचर तक पेपर आपका पहुँच चुका है। सबसे एंड पे सबसे ज़रूरी बात करनी थी, पहले करनी थी लेकिन मेरे जहन से निकल गया। रिक्वेस्ट है कि अपने टीचर को अपना पेपर सिर्फ एक बार सेंड करें, ज़्यादा बार सेंड ना करें। यहाँ से आप वेरीफाई कर लें सेंट में जाके कि पेपर सेंड हो चुका है या नहीं। पाँच बार, छः बार, दस दस बार मैंने देखा है कि लोग टीचर्स को पेपर सेंड कर रहे होते हैं, टीचर बेचारा उधर देख के परेशान हो रहा होता है। तो खुदा का वास्ता यार, टीचर्स पर भी तरस खाओ और तंग ना करो टीचर्स को, वो भी इंसान है। और ये तरीका है, अगर आपको मज़ीद समझ नहीं आ रही किस चीज़ की तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।